स्वागत है दोस्तों आप सभी को टिकराच यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi 5 Plus या फिर किसी भी Redmi Mobile में आपको Call Bearing Connection Problem और Invalid MMI Code का Problem आ रहा है तो इसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रही है साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना तो दोस्तों यहां पर देखिए यह Problem हमें कब कब आता है और इसका क्या क्या solution है मैं आपके सारा यहां पर डिसकेस करने वाला हूँ सबसे पहले तो दोस्तों आप जो कोट यहां पर डाइल कर रहे हो मेक्शियूर कर लिजेगी वह कोट सही है ठीक है कभी कभी कोट कलत होने पर भी आपको यहां पर यह Problem शो होगा अभी solution किया है दुसरा दोस्तों यहां पर देखे सबसे पहला solution तो आपको settings पर जाना है उसके बाद में आपको एकदम नीचे आके यहां पर ढूनना है यहां पर आपके mobile में शायद आपको application manager शो करें all application apps शो करें या फिर installed apps उस पर आपको क्लिक करना है और यहां पर दोस् message पर या फिर storage पर आना है और यहां पर आपको clear data पर क्लिक करके इसे clear कर देना है ठीक है यहां पर दोस्तों यहां पर पहले force stop पर क्लिक करना है उसके बाद में यहां पर clear data पर क्लिक करके सारा clear कर देना है उसके बाद में app permission पर जाके यह सारा permission आपको allow कर देना है उसके बा problem solve होई जाएगा by chance नहीं होता है तो final option है कि दोस्तों आप अपना setting में जाके additional setting में चले जाएए और यहां से दोस्तों backup and reset में जाके अपना system setting को जो है वो reset कर लिजेगा उसके बाद में तो आपको problem definitely solve हो जाएगा उमीद करता हूँ वीडियो पसंदा आएगा thanks for watching